Welcome learners to literature lessons. तो आज हम डिस्कस करेंगे GEORGE ORWELL की लिखी हुई NOVELLA ANIMAL FARM, जो कि पब्लिश हुई थी नाइनटीन फोर्टी फाइव में। सो, शुरू करने से पहले एक बार मेन कैरेक्टर्स को देख लेते हैं। हम एक बार इस स्लाइड में देखेंगे और नेक्स्ट स्लाइड में कुछ और कैरेक्टर्स को भी हम देखेंगे। तो यहाँ पे स्टोरी है एक फार्म पे रह रहे कुछ एनिमल्स की, जो कि एक्चुअली में एक पॉलिटिकल कमेंट्री भी है GEORGE ORWELL की। जो रशियन रेवोल्यूशन हुआ था नाइनटीन सेवनटीन में, उसके ऊपर कमेंट्री की है GEORGE ORWELL ने through the story of Animal Farm. इसमें हर एक एनिमल जो है वो किसी न किसी कैरेक्टर को रिप्रेजेंट करता है इन रियल लाइफ, जो कि रिलेटेड था रशियन रेवोल्यूशन से। तो कैरेक्टर्स देख लेते हैं हम। Napoleon जो है एक पिग है, फार्म पिग, और ये एक बहुत ही आप कह सकते हैं कि डिक्टेटर टाइप का एनिमल है, और ये फार्म का सबसे पावरफुल, सबसे कनिंग और सबसे क्रूअल पिग है, और ये इन सारे लोगों के ऊपर रूल करता है। उसके साथ साथ उसका एक और कह सकते हैं आप कॉलीग था, स्नोबॉल नाम का एक पिग, जो कि बहुत ही इंटेलिजेंट था, बहुत ही वेल स्पोकन था, बोलने में बहुत अच्छा था, स्पीचेस वगैरह अच्छी देता था, काफ़ी आइडियलिस्टिक नेचर का था स्नोबॉल। और हम देखते हैं नॉवल में बाद में स्नोबॉल को किस तरीके से ANIMAL FARM से निकाल दिया जाता है, ये सब हम स्टोरी में देखेंगे। अभी तो फिलहाल हम सिर्फ नाम देख रहे हैं कैरेक्टर्स के। ओल्ड मेजर नाम का एक कैरेक्टर है। सो ओल्ड मेजर एक बहुत ही वाइज पिग था, जिसने एनिमल के माइंड में, सारे एनिमल्स के माइंड में ये बीज बोया कि एनिमल्स के साथ बहुत जाति की जाती है और वो जाति करने वाले लोग इंसान हैं और एनिमल्स को रेबल करना चाहिए, मतलब कि इंसान के खिलाफ आवाज उठानी चाहिए और अपनी स्वतंत्रता क्लेम करनी चाहिए। ये जो आइडिया था ये जानवरों के दिमाग में देने वाले पिग का नाम था ओल्ड मेजर। ये नॉवल के स्टार्टिंग में ही ये आइडिया जब वो देता है जानवरों को, उसके बाद ही ये मर जाता है और इसके आइडिया को आगे लेकर के ये दो पिग आगे बढ़ते हैं जिनका नाम मैंने अभी डिस्कस किया, नेपोलियन और स्नोबॉल। जिस ह्यूमन बीइंग के फार्म पे ये सारी एक्टिविटीज होती हैं, जहां के एनिमल्स रेबिलियन करते हैं, उस फार्म ओनर का नाम है मिस्टर जोन्स, जिसे सारे जानवर जब रेबिलियन करते हैं तो फार्म से भगा देते हैं। हम एक बहुत इंपॉर्टेंट कैरेक्टर देखेंगे स्टोरी में, बॉक्सर का। सो बॉक्सर एक घोड़ा है, बहुत ही हार्ड वर्किंग घोड़ा है ये, और इसे पूरा विश्वास है नेपोलियन पे और उसकी सत्ता पे। स्क्वीलर को हम देखेंगे, स्क्वीलर भी एक पिग है और ये प्रोपेगेंडा फैलाने का काम करता है। सारे जानवरों के माइंड में स्क्वीलर नाम का जो पिग है वो हमेशा ये डालता रहता है कि नेपोलियन सही है और वो जो डिसीजंस ले रहा है वो सही है। सो मैनिपुलेशन का काम ये करता है स्क्वीलर। तो अब हम देखेंगे स्टोरी के इवेंट्स को और कुछ और कैरेक्टर्स को। तो स्टोरी शुरू होती है ओल्ड मेजर नाम के एक पिग से, जो कि एक ड्रीम देखता है और उस ड्रीम में वो ये देखता है कि जानवरों को एहसास हो गया है कि इंसान उनके साथ कितनी ज़्यादती करते हैं, कितना बुरा व्यवहार करते हैं, और इसके खिलाफ जानवर सारे के सारे जितने भी हैं सब जानवर मिलकर आवाज उठाते हैं और इंसानों को हरा देते हैं। ये जो ड्रीम है ये ओल्ड मेजर सारे जानवरों को बताते हैं बताता है और इस ड्रीम को सुन करके दो पिग्स हैं ANIMAL FARM पे जो कि इंस्पायर हो जाते हैं। नेपोलियन और स्नोबॉल उन दो पिग्स का नाम है। ओल्ड मेजर तो कुछ दिन के बाद मर जाता है, लेकिन ये जो दो पिग्स हैं जो कि ओल्ड मेजर की ड्रीम से इंस्पायर्ड हैं, नेपोलियन और स्नोबॉल नाम के, ये दोनों पिग सारे जानवरों को एनकरेज करते हैं कि हमें इंसानी अत्याचार के खिलाफ आवाज उठानी चाहिए। इधर हम देखते हैं कि जिस फार्म पे सारे जानवर रह रहे हैं उस फार्म का नाम है मैनोर फार्म। तो मैनोर फार्म जहाँ पे सारे जानवर रह रहे हैं उसके मालिक, इंसानी मालिक का नाम है मिस्टर जोन्स। मिस्टर जोन्स जानवरों के साथ दुर्व्यवहार करते हैं।
एक दिन मिस्टर जोन्स जानवरों को खाना देना भूल जाते हैं, जिससे गुस्सा हो करके सारे जानवर जो ऑलरेडी बहुत भड़के हुए हैं आवाज उठाते हैं और मिस्टर जोन्स को मिस्टर जोन्स को ही फार्म से भगा देते हैं और फार्म का नाम बदल करके ANIMAL FARM रख देते हैं। तो जितने पिग्स हैं, जिसमें से कि नेपोलियन, स्नोबॉल जो कि इस लड़ाई के लीडर थे, और साथ साथ में उनका राइट हैंड स्क्वीलर नाम का एक पिग जो कि जानवरों की को मैनिपुलेट करने का, उनका ब्रेन वॉश करने का काम करता था, ये तीनों और बाकी कुछ और पिग्स मिल करके फार्म के बाकी एनिमल्स को संभालने लगते हैं। मतलब कि पिग्स ही गवर्नमेंट होते हैं, मेन गवर्नमेंट। उसके बाद हम ये देखते हैं कि स्टोरी में एक बॉक्सर नाम का घोड़ा है जो बहुत ही मेहनती है। वो नेपोलियन की बहुत इज्जत करता है और हमेशा कहता है मैं बहुत मेहनत करूंगा और जो भी नेपोलियन चाहता है उस चीज को मैं पूरा करूंगा। स्नोबॉल चाहता है कि एनिमल्स मिलके विंड मिल बनाएं जिससे इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस हो और सारे काम आसानी से हो जाएं। नेपोलियन ऐसा नहीं चाहता, क्योंकि उसको लगता है कि अगर जानवरों के सामने स्नोबॉल ने ये बात रखी और विंड मिल बन गई तो जानवर बाद में स्नोबॉल को अपना लीडर मानेंगे और उसे ज्यादा इज्जत देंगे। तो नेपोलियन स्नोबॉल को अपने जो है उसने कुछ खूंखार कुत्ते पाल रखे हैं उनसे डरा करके फार्म के बाहर खदेड़ देता है, फार्म के बाहर भगा देता है। और हम देखते हैं एक और कैरेक्टर फ्रेडरिक का। सो, फ्रेडरिक क्या होता है कि ANIMAL FARM में नेपोलियन जब स्नोबॉल को भगा के खुद सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट लीडर बनता है फार्म का, तो कुछ फार्मर्स के साथ वो डील करता है, बिजनेस डीलिंग्स करता है। उसमें से एक फार्मर का नाम है फ्रेडरिक, जो नेपोलियन के साथ लकड़ी की बिजनेस में नेपोलियन को धोखा देता है। इसी तरीके से हम देखते हैं एक पिलकिंगटन नाम का भी फार्मर है, ह्यूमन फार्मर, फ्रेडरिक की तरह ही, जिसके साथ नेपोलियन बिजनेस करता है, बिजनेस डील्स करता है। कुछ और इंपॉर्टेंट एनिमल्स हैं ANIMAL FARM में, जैसे कि बेंजामिन है, वो बहुत ही नेगेटिव थिंकिंग वाला एक डोंकी है। बेंजामिन कहता है चाहे एनिमल सत्ता में आए या चाहे ह्यूमन बीइंग सत्ता में आए, कुछ नहीं बदलने वाला। ऐसा बेंजामिन डोंकी जो है वो बिलीव करता है। मौली नाम की एक हॉर्स है जो कि बहुत ही लालची है, उसे बस शुगर खाने हैं, फैंसी रिबन पहनने हैं, उसे रेवोल्यूशन से कोई मतलब नहीं है।
वो बस मटेरियलिस्टिक है और चीज़ों की लालच में रहती है। फिर हम देखते हैं कि कुछ और कैरेक्टर्स हैं जैसे मोजेस। मोजेस एक रेवन है जो कि लोगों को रिलीजियस बातें बताता है और कहता है कि सारे जानवर जब मर जाएंगे तो वो अगर अच्छे काम करेंगे तो वो हेवन में जाएंगे, और जानवरों का हेवन जो है उसका नाम है शुगर कैंडी माउंटेन। क्लोवर नाम की एक बहुत ही प्यारी सी मदरली हॉर्स है जो कि ज़्यादा तो नहीं बोलती, लेकिन फिर भी जब भी वो बोलती है तो बहुत ही शांति के साथ वो Napoleon के कुछ गलत डिसीजंस पे क्वेश्चन उठाती है। कुछ और कैरेक्टर्स हैं जैसे जेसी, ब्लूबेल और पिंचर। ये वो तीन गार्ड डॉग हैं जिन्हें Napoleon अपनी सिक्योरिटी की तरह यूज करता है। सो स्टोरी शुरू होती है ओल्ड मेजर के साथ, जो कि एक पिग है। बहुत ज़्यादा वो बहादुरी दिखा चुका है, उसे बहुत सारे बहादुरी के प्राइज मिले हैं। वो मैनोर फार्म के सारे जानवरों की एक मीटिंग बुलाता है बान में और वहां पे सबसे बताता है कि उसने एक सपना देखा जिसमें उसने ये देखा कि सारे जानवर साथ में रह रहे हैं और कोई भी इंसान नहीं है उन्हें कंट्रोल करने के लिए, उन्हें ऑप्रेस, उन्हें दबाने के लिए। वो जानवरों को बताता है कि उन सबको ऐसा पैराडाइज क्रिएट करने के लिए काम करना चाहिए। कैसा पैराडाइज? जहाँ पे इंसान जानवरों की प्रताड़ना न करे, जहाँ पे जानवर स्वतंत्र हों। वो जानवरों को एक गाना भी सिखाता है, बीस्ट्स ऑफ इंग्लैंड, जिसमें कि उसने अपने ड्रीम को गाने के थ्रू डिस्क्राइब किया है। जो एनिमल हैं उनको ओल्ड मेजर का ड्रीम बहुत अच्छा लगता है और वो सब उसे एकदम सुन करके इंस्पायर हो जाते हैं। अपने ड्रीम को शेयर करने की तीन ही रातों के बाद जब ओल्ड मेजर मर जाता है तो तीन यंग पिग, स्नोबॉल, Napoleon और स्क्वीलर, वो कहते हैं कि हम ओल्ड मेजर की थिंकिंग को, उनकी फिलॉसफी को आगे बढ़ाएंगे और उसको एक नाम देते हैं। वो उस थिंकिंग को कहते हैं एनिमलिज्म, एक ऐसी फिलॉसफी जिसके हिसाब से जानवर सब इक्वल होंगे एक दिन और इंसान उनको प्रताड़ित नहीं कर पाएगा अगर जानवर इस चीज को पूरा करने के लिए, सपने को पूरा करने के लिए मेहनत करते हैं तो।
एक रात जानवर जो हैं वो मिस्टर जोन्स को, जो कि मैनर फार्म का मालिक है, खाना ना देने पर गुस्सा करते हैं उसके ऊपर, उस पर अटैक कर देते हैं और फार्म से उसे भगा देते हैं। और फिर वो उस फार्म का नाम मैनर फार्म से बदल के ANIMAL FARM रख देते हैं और कोशिश करते हैं कि मिलकर काम करें ताकि ओल्ड मेजर का सपना पूरा हो सके, जिस एक ऐसा पैराडाइज बने जहां सारे जानवर इक्वल हों। बॉक्सर नाम का घोड़ा बहुत मेहनत से काम करता है और हमेशा कहता है कि मैं बहुत मेहनत करूंगा और सारे जानवरों की इक्वालिटी को लेकर के towards that I will always keep working hard. तो पहले तो हम देखते हैं कि ANIMAL FARM में सब कुछ ठीक चलता है। स्नोबॉल जानवरों को पढ़ना सिखाता है और नेपोलियन एक छोटे छोटे पपीज का ग्रुप बना लेता है और उनको एनिमलिज्म के सिद्धांत के बारे में समझाता है, उन्हें उसके बारे में पढ़ाता है। जब मिस्टर जोन्स वापस फार्म में आते हैं कुछ आदमियों को लेकर के ताकि वो जानवरों से अपनी फार्म वापस ले सके, तो जानवरों और मिस्टर जोन्स और उनके आदमियों के बीच में लड़ाई होती है जम करके, जिसमें जानवर मिस्टर जोन्स और उनके आदमियों को हरा देते हैं और इस बैटल का नाम पड़ जाता है बैटल ऑफ काउशेड। वो जब फार्मर्स और मिस्टर जोन्स और उनके साथी जब भागते रहते हैं हार करके, डर के मारे जानवरों से, तो अपनी जो गन्स वो छोड़ करके जाते हैं उन्हें उन गन्स को जानवर उठा लेते हैं और अपनी विक्ट्री के साइन के तौर पर संभाल करके रखते हैं। समय जैसे जैसे बीतता जाता है, नेपोलियन और स्नोबॉल के बीच में अक्सर झगड़े होते हैं इस बात को लेकर के कि जानवरों के बीच में कौन ज़्यादा पावर और इन्फ्लुएंस अपना बना पाएगा। स्नोबॉल जानवरों की भलाई के लिए एक स्कीम लेकर के आता है और उस स्कीम में ये रहता है कि एक विंडमिल बनानी चाहिए जो कि इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करे ताकि सारे काम बिजली से हो जाएं और जानवर आराम से रह सके। लेकिन नेपोलियन को ये प्लान बिल्कुल नहीं पसंद आता। इस प्लान को अमल पे लाना चाहिए या नहीं, इसके लिए एक मीटिंग होती है जिस मीटिंग में वोट होना था ऑन this topic. इसी मीटिंग में स्नोबॉल एक बहुत ही पैशनेट, बहुत ही इंस्पायरिंग स्पीच देता है। Napoleon आता है कुछ देर के लिए, थोड़ा बहुत बोलता है और फिर एक अजीब सी आवाज़ निकालता है जैसे कि कोई सिग्नल दे रहा हो, और उसकी आवाज़ निकालते ही नौ कुत्ते जो एज पपीज Napoleon ने पाले थे उनको पढ़ाने के लिए एनिमलिज्म की थ्योरी, वो अब जो पपीज से कुत्ते बन गए हैं, बड़े हो गए हैं, वो अटैक कर देते हैं स्नोबॉल के ऊपर और उसे फार्म से भगा देते हैं। Napoleon अब ANIMAL FARM का लीडर बन जाता है और कहता है कि अब से कोई मीटिंग्स नहीं होंगी, और ये भी कहता है कि फार्म पे जो सारे डिसीजंस होंगे वो सिर्फ और सिर्फ पिग्स ही लेंगे और सारे एनिमल्स पिग्स के रूल्स को, उनके कहे हुए बातों को फॉलो करेंगे। Napoleon बाद में ये कहता है कि विंडमिल बनाने का आइडिया स्नोबॉल का नहीं था, विंडमिल बनाने का आइडिया तो मेरा था। और कहता है ठीक है बनाओ तुम लोग विंडमिल, जानवरों से ये कहता है वो। सारे जानवर जुट जाते हैं विंडमिल बनाने के काम में और सबसे ज्यादा मेहनत बॉक्सर करता है। एक दिन एक बहुत बड़ा तूफान आता है जिसमें कि विंडमिल टूट जाता है। जो आसपास के ह्यूमन फार्मर्स होते हैं वो कहते हैं कि अगर जानवरों ने इतनी पतली दीवारें ना बनाई होती तो विंडमिल ना गिरती तूफान में। बट Napoleon कहता है कि स्नोबॉल आया था फार्म में और उसी ने विंडमिल को तोड़ा है। और वो ये कहता है कि उसने ये प्लान जो है इसे बनाने में और इसको एग्जीक्यूट करने में बहुत सारे जानवरों की मदद ली है, और ऐसा कहकर वो उन सारे जानवरों को मरवा देता है जो कहीं ना कहीं से उसकी सत्ता से खुश नहीं थे, उसके रूल से खुश नहीं थे, और मरवाने के लिए वो अपने पालतू कुत्तों का इस्तेमाल करता है। अब स्नोबॉल को भी उसने झूठ मूठ का विलेन बना दिया है और जो थोड़े बहुत जानवर थे जो Napoleon की सत्ता को क्वेश्चन करते थे उनको भी उसने मरवा दिया है। तो अब उसके सामने कोई रोड़ा नहीं रह गया। बॉक्सर पहले जो घोड़ा था बॉक्सर नाम का, जो बहुत ही मेहनती था, वो पहले कहा करता था कि I will work harder, उसका यही मोटो था, यही लाइन वो बोला करता था। अब उसने नई लाइन पिक कर ली और हमेशा कहता था Napoleon is always right. Boxer devoted है टुवर्ड्स Napoleon, Napoleon ने उसका ब्रेन वॉश कर रखा है।
अब नेपोलियन अपनी पावर को बढ़ाने लगता है और ऐसा दिखाने लगता है कि स्नोबॉल एक विलन है और वो बहुत अच्छा है। हर बात को स्नोबॉल से रिलेट करके कुछ भी बुरा होता तो कहता था ये स्नोबॉल ने किया है। नेपोलियन धीरे धीरे इंसानों की तरह एक्ट करने लगता है, बेड में सोने लगता है, शराब पीने लगता है और बगल के नेबरिंग फार्मर्स के साथ ट्रेड भी करने लगता है। जो ओरिजिनल एनिमलिज्म का जो प्रिंसिपल था उसमें ये सख्त मना था। ड्रिंक करना, कपड़े पहनना, बेड पे सोना और नेबरिंग फार्मर्स के साथ डील करना, ये सारी चीजें जो एनिमलिज्म का ओरिजिनल सिद्धांत था उसमें मना थी। लेकिन ये सारी एक्टिविटीज नेपोलियन करता है। और जब जानवर कहते हैं कि ये गलत है तो स्क्वीलर नाम का जो पिग है, जो कि नेपोलियन ने रखा है जानवरों का ब्रेन वॉश करने के लिए उसको, तो स्क्वीलर जानवरों का ब्रेन वॉश करता है और नेपोलियन के हर एक गलत एक्शन को जस्टिफाई कर देता है कैसे भी कैसे, बात को तोड़ मरोड़ के, और कहता है कि नेपोलियन बहुत अच्छा है, वो सबकी भलाई के लिए काम करता है। ऐसे कह के जानवरों का ब्रेन वॉश करता है स्क्वीलर पिग, उनको मैनिपुलेट करता है। और सच्चाई क्या है कि जानवर जो हैं वो भूख से, ठंड से और ज़रूरत से ज़्यादा काम करने की वजह से परेशान हैं। जब नेपोलियन बगल के फार्म्स के फार्मर्स के साथ डीलिंग्स करने लगता है तो उसमें से एक फार्मर होता है जिसका नाम होता है मिस्टर फ्रेडरिक। वो नेपोलियन के साथ कुछ लकड़ी की डील किया था उसने और नेपोलियन ने उससे लकड़ी बेची थी। बदले में वो जो पैसा देता है वो नकली नोट नेपोलियन को देता है। और उसके बाद सिर्फ यही नहीं, मिस्टर फेडरिक फार्म पे अटैक भी कर देता है और डायनामाइट से विंडमिल को उड़ा देता है, जिसे स्टॉर्म के बाद बड़ी ही मुश्किल से दोबारा बनाया गया था। जब विंडमिल टूट जाती है तो एक बैटल आप कह सकते हैं या लड़ाई कह सकते हैं मिस्टर फेडरिक और उनके आदमियों और जानवरों के बीच में होने लगती है, जिस लड़ाई के दौरान बॉक्सर नाम का जो घोड़ा है उसे बहुत चोट लग जाती है। जानवर फार्मर्स को भगा तो देते हैं, लेकिन बॉक्सर बहुत बुरी तरीके से चोटिल हो चुका है और उसकी जो चोटें हैं उसे दिन पे दिन वीक बनाती जा रही हैं। एक दिन जब विंडमिल वो फिर से बनाने की कोशिश करता रहता है, उसी दौरान बॉक्सर बेहोश होकर के गिर जाता है और उसे ऐसा फील होता है कि उसका मरने का समय निकट आ गया है।
एक दिन सारे जानवरों को बॉक्सर कहीं भी दिखाई नहीं देता, तो स्क्वीलर नाम का जो पिग है वो आता है और वो सब जानवरों से कहता है कि बॉक्सर को हॉस्पिटल ले जाया गया, जहां वो शांति से पीसफुल तरीके से मर गया और मरते दम तक उसने जानवरों के रिबेलियन की तारीफ की। सच्चाई क्या थी? Napoleon ने बॉक्सर को उसके सबसे लॉयल और सबसे हार्ड वर्किंग वर्कर को बेच दिया था, एक ग्लू बनाने वाले को, ताकि उसे शराब के लिए पैसे मिल सके। कई साल बीत जाते हैं ANIMAL FARM में और पिग ज्यादा और ज्यादा पावरफुल होते जाते हैं और इंसानों की तरह एक्ट करने लगते हैं। दो पैरों पे चलने लगते हैं और अपने साथ कोड़े रखने लगते हैं जानवरों को मारने के लिए, कपड़े पहनने लगते हैं। और एनिमलिज्म के जो सात सिद्धांत थे या सात कमांडमेंट थे जो ANIMAL FARM की दीवार पे लिखे गए थे, उन सबको मिटा करके बस एक रूल लिखा जाता है कि सारे जानवर बराबर होते हैं, बट कुछ जानवर दूसरों से ज्यादा बराबर होते हैं। Napoleon सारे ह्यूमन फार्मर्स को बुलाता था और पार्टीज करता था। एक दिन वो मिस्टर पिल्किंगटन नाम के फार्मर को अपने फार्म पे बुलाता है और उनके साथ डिनर करता रहता है और कहता है कि वो और ह्यूमन फार्मर्स जो हैं वो अब फ्रेंड्स हैं, वो मिल करके लेबरिंग क्लास पे रूल करेंगे, वो चाहे जानवर की लेबरिंग क्लास हो या इंसान की हो। वो animal Napoleon ANIMAL FARM का नाम बदल करके फिर से मैनोर फार्म रख देता है और कहता है कि यही इस फार्म का करेक्ट नाम है। जब ये सारे इंसान और पिग्स बैठ करके अंदर फार्म हाउस में पार्टी कर रहे हैं, वहीं बाहर जानवर खड़े होकर के खिड़की से देखते हैं कि किस तरीके से उन्हें इंसान और पिग्स में अब कोई डिफरेंस नहीं दिखाई पड़ रहा। सो, जैसा कि मैंने स्टार्टिंग में बताया था कि ये जो नॉवल है ये एक पॉलिटिकल कमेंट्री है ऑन the Russian revolution. तो इसमें कुछ कैरेक्टर्स हैं जो कुछ other real life political figures को सिंबलाइज करते हैं, उसके बारे में मैं नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करूंगी। I'll see you all soon in the next one. Till then, keep learning and keep loving literature. Don't forget to like, share and subscribe. Thank you for watching.